तो बच्चों हम लोग पढ़ रहे हैं आपकी टेंथ क्लास की First Flight जो बुक है उसकी पोइट्री सेक्शन को, और आज हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट Poem, Poem नंबर फोर, जिसका नाम है How To Tell Wild Animals. और ये एक कवयित्री हैं, उनके द्वारा कैरोलिन वेल्स के द्वारा लिखा गया है और बहुत ही खूबसूरती से इस कविता को उन्होंने लिखा है, जिसमें कि वो थोड़ा सा आयरनी भी प्रस्तुत करते हैं, यानी मजाक भी बनाती हैं, ह्यूमरस भी है ये जो Poem है इसमें। वो आपको समझना पड़ेगा कि कहाँ पे आपको इस कविता के अंदर ह्यूमर दिखाई देता है, यानी मजाक कहाँ पे बनता है। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको बता देती हूँ कि इस Poem में अलग-अलग तरह के जो जानवर हैं उनको आप कैसे पहचानोगे। अगर आप जंगल में घूमने जाते हो तो उनके शरीर को देख के, उनकी हरकतों को देख के आप कैसे पहचानोगे कि कौन सा जानवर है जो आपके सामने आ गया है। उसको आप उसके चित्र से, उसकी तस्वीर से, उसकी हरकतों से पहचान सकते हो। तो उसमें पोएटेस यही बताना चाह रही हैं। और ह्यूमरस इसलिए है क्योंकि वो बाद में ये भी कहती हैं हर एक जानवर के बारे में बताने के बाद में कि जब वो आपको खाएगा तब आपको पता चल जाएगा। तो जब आपको जानवर खाई जाएगा तो आपको पता कहाँ से चलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से बड़ा ही खूबसूरत ये Poem जो है हम पढ़ने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं कैरोलिन वेल्स के द्वारा लिखी कविता How To Tell Wild Animals, यानी कैसे हम बताएं कि कौन-कौन से जो जंगली जानवर हैं वो उनका नाम क्या है, यानी वो कौन सा जानवर है जो आपके सामने आ गया अगर आप जंगल में गए। This humorous poem suggests some dangerous ways to identify. This humorous, humorous मतलब होता है हास्यपूर्ण, कि ये हंसा देने वाली जो कविता है ये आपको आराम से सलाह देगी कि some dangerous ways to identify, कुछ खतरनाक तरीके पता लगाने के, आइडेंटिफाई यानी पता लगाने के, या फिर टू और टेल कि या फिर आप बता सको वाइल्ड एनिमल्स की कौन सा जानवर आपने देखा। Read it aloud keeping to a strong and regular rhythm. इसको आप जोर से पढ़िए और पढ़ने का जो रिदम है यानी जो लय है उसके साथ अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत ही मज़ा आएगा। आइडेंटिफाई यानी पहचाने और रिदम यानी ताल, बहुत ही बढ़िया तरीके से हम पढ़ेंगे अब इसको ताल के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Poem. If ever you should go by chance to jungles in the east, and if there should to you advance a large and tawny beast, if he roars at you as you are dying, you will know it is the Asian lion. यानी कि जब आपको एक शेर खा जाएगा तब आपको पता चल जाएगा कि वो एक शेर था। अब वो कैसे पता चलेगा? If you, if ever you should go by chance, कभी आपको अगर मौका मिलता है to jungles in the east, कभी पूर्व के जंगल में जाने का अगर आपको मौका मिलता है, and if there should to you advance, और उसमें और भी आगे जंगल में जाने को मौका मिले, a large and tawny beast, तो वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा, लार्ज यानी बहुत बड़ा, टाउन यानी पीले भूरे रंग का, बीस्ट यानी जानवर अगर आपको वहाँ दिखाई दे जाता है, if he roars at you, और वो अगर आपको देख के आपकी तरफ दहाड़ता है, एज you are dying, यानी जब आप मर रहे हो, आपको वो खाने आ गया और उसकी दहाड़ आपको सुनाई दे मरते वक्त, तो आप मान लीजिए, आप समझ जाइए, you will know it is Asian lion. तो आपको पता चल जाएगा कि जो जानवर आपको खाने आ गया है, जो आपको खा रहा है, वो एशिया का लॉयन है, यानी वो एक एशिया का शेर है। तो यहाँ पे लास्ट में हमें एक ह्यूमर दिखाई देता है, मजाक दिखाई देता है, जो कवित्री कहती हैं कि आप जंगल में घूम रहे हो, बहुत सारे जानवरों को आप वहाँ पे पहचानोगे, तो आप शेर को कैसे पहचानोगे, यानी एशियन लॉयन को आप कैसे पहचानोगे? जब वो आपके ऊपर दहाड़ेगा और आपको खाएगा तो आपको पता चल जाएगा कि वो वहाँ का शेर है, यानी एशियन लॉयन है। आगे देखते हैं, और if sometime when roaming around a noble wild beast greets you with black stripes on a yellow ground, just notice if he eats you. This simple rule may help you learn the Bengal tiger to discern. अब यहाँ पर if sometime, और अगर कभी ऐसा होता है, when roaming, जब तुम उसी जंगल में आगे घूम रहे हो, अराउंड वहाँ पे घूम रहे हो, a noble wild beast, noble का मतलब होता है महान, वाइल्ड यानी जंगली, बीस्ट का मतलब होता है जानवर, ग्रीट्स यानी वो आपका अभिवादन करता है। उस जंगल में घूमते घूमते आपको कोई महान जंगली जानवर मिल जाता है जो आपका अभिवादन करता है, with black stripes on a yellow ground. और किस चीज़ से आपका अभिवादन कर रहा है, स्वागत कर रहा है कि वो आपके सामने खड़ा है और उसका शरीर जो है वो कैसा है, काले रंग का, with black stripes on a yellow ground, काले रंग की धारियां हैं उसके शरीर के ऊपर और उसका बैकग्राउंड कैसा है, पीला है। यानी आपको जंगल में जब टाइगर मिलेगा तो वो कैसा दिखाई देगा, वो पीले रंग का उसकी बॉडी है और उसके ऊपर ब्लैक कलर की स्ट्राइप्स बनी हुई हैं। तो वो जब जानवर आपके एकदम सामने आ जाए तो आप कैसे पहचानेंगे, just notice if he eats you. तो देखो कि क्या वो तुमको खा लेता है। अगर वो तुमको खा लेता है तो this simple rule may help you to learn the Bengal tiger to discern. तो ये जो तरीका है, ये जो नियम है, ये आपको बता देगा कि अगर वो आपके सामने आ जाता है शांति से और आपको खा जाता है तो फिर वो कौन है, वो बंगाल का बाघ है, वो बंगाल टाइगर है जिसने आपको खाया। तो वापस यहाँ पे मजाक हो गया कि भाई जब वो खा ही जाएगा तो आप उसका पता लगा के क्या करेंगे। तो दोनों जो पैराग्राफ हैं इस Poem के, फर्स्ट में हमने देखा कि किस तरह से जो एशियन लॉयन है यानी कि एशियाई शेर, दूसरे में हमने देखा बंगाल टाइगर यानी बंगाल का बाघ। दोनों की जो स्किन का जो कलर है वो डिफरेंट है, उनको ऊपर से पहचाना जा सकता है। पहले में मजाक क्या किया पोएटिस ने कि जब वो आपके ऊपर उछल जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ेगा, तो पहचान लेना कि वो एशियन लॉयन है। दूसरे में वो ये कहती हैं कि अगर वो खा जाता है आपको, शांति से आपके सामने खड़ा है और तुरंत आपको खा जाए पकड़ के, तो समझ जाना कि वो बंगाल टाइगर है। The Bengal tiger to discern, तो ये जान लेना कि वो जिसने तुम्हें खाया है वो बंगाल टाइगर है। डिसर्न यानी जानना। आगे चलते हैं। If strolling froth a beast you view, strolling froth का मतलब होता है कि चहलकदमी करते हुए, फ्रॉथ यानी आगे आपको दिखाई देता है, व्यू यानी दिखाई देना, आपको कुछ दिखाई देता है। Whose side with spots is peppered, ऐसा कोई जानवर जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, ऐसा जानवर अगर आपको दिखाई देता है जिसके शरीर के ऊपर काली मिर्च जो होती है उस तरह के काले काले स्पॉट बने हुए हैं। Whose hide with spot is peppered as soon as he has leapt on you. Leapt यानी जैसे ही वो आपके ऊपर झपट्टा मारे तो आप देख लेना कि अगर उसकी बॉडी जो है, शरीर जो है, वो उस पर काली मिर्च के जैसे dot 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 अगर स्पॉट हैं, you will know it is leopard, तो तुम्हें पता चल जाएगा कि वो लेपर्ड है। लेपर्ड मतलब होता है तेंदुआ, यानी तुम्हारे ऊपर जिस जानवर ने हमला किया है वो कौन है, लेपर्ड है, क्योंकि उसके ऊपर काली मिर्च के जैसे काले काले धब्बे होते हैं उसके शरीर के ऊपर, जैसे आप दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे चित्र में, तो आप पहचान लेना कि अब आपको तेंदुए ने आपके ऊपर हमला कर दिया है। वो तुरंत झपटता है, इतना फुर्तीला होता है। Twill do no good to roar with pain. Froth का मतलब होता है आगे, व्यू का मतलब होता है दृश्य, पेपर्ड यानी काली मिर्च के जैसा, लेफ्ट यानी कूदा, लेपर्ड यानी तेंदुआ और पेन यानी दर्द। Twill do no good to roar with pain. अब सिर्फ दर्द के में कराहने के अलावा मेरे पास या आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। जब आपको वो लपक लेगा और खा लेगा तो आप सिर्फ दर्द से कराह ही रहे होंगे। He'll only leap and leap again, और वो आपको बारी बारी उछल उछल के उछल उछल के आपके ऊपर वार करेगा और आपको खा लेगा, आपके अंदर कुछ भी नहीं बचेगा। तो यहाँ पे एंड में फिर मजाक किया है कवित्री ने। आगे देखिए, if when you are walking around your yard, if when you are walking round your yard you meet a creature there who hugs you very very hard, be sure it is a bear. If you have any doubts, I guess he'll give you just one more cares. अब जो भालू है, बियर है, उसके लिए भी बड़ा ही खूबसूरती से कवयित्री बताती हैं कि अगर आपको भालू जंगल में मिल जाता है तो क्या होता है। If when you are walking round your yard, yard मतलब होता है आंगन, कि अगर आप अपने आंगन में घूम रहे हो, यू मीट अ क्रिएचर, और वहाँ पे आपको एक प्राणी मिल जाता है, देयर, जंगल से आपके आंगन में आ गया, who hugs you very very hard. Hug का मतलब होता है बाहों में भर लेना, और वो तुम्हारे पास आके तुम्हें एकदम दबोच लेता है अपनी बाहों में, यानी वो इतना शक्तिशाली ताकतवर है कि वो आ गया आपके आंगन में आ गया खुद ही, और आपको पकड़ के दबा देता है बुरी तरह से। Be sure it is bear, तो ये बात पक्की है, समझ लेना कि वो बियर है जिसने तुम्हारे को इतने आराम से बाहों के अंदर जकड़ लिया है, पूरी तरह से दबा दिया है। If you have any doubts, और अगर फिर भी आपको ये संदेह हो कि भाई ये भालू है या नहीं है, I guess, तो मैं अनुमान लगाता हूँ, he will give you just one more cares. तो क्रीचर मतलब जीव, हग्स यानी गले लगाना, श्योर मतलब निश्चित, और केयर्स यानी दुलारना। तो फिर वो देख लो दोबारा से तुम्हारे को दुलारने लग जाएगा, यानी दोबारा से जकड़ना शुरू कर जाएगा, यानी मरने वाली स्थिति में तो आप फिर भी पहुंच गए। तो भालू का कैसे बताया है कि बड़े ही प्यार से आपको गले लगा लेगा और दबाता रहेगा और मुस्कुराता रहेगा, आप पहचान लेना कि वो भालू। अगर एक बार में नहीं पहचानोगे तो दूसरी बार फिर दबाएगा और समझ जाना कि वो भालू था। आगे देखते हैं, Though to distinguish beast of prey a novice might nonpluss, the crocodile you always may tell from the hyena, thus hyenas come with merry smiles, but if they weep they are crocodiles. इस पैराग्राफ में, Poem में दो जानवरों का जिक्र हुआ है। ये जो आपको पहले नंबर पे दिखाई दे रहा है ये हाइनास है, और दूसरे नंबर पे जो दिखाई दे रहा है वो है आपका क्रोकोडाइल। अब आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि मगरमच्छ के आंसू, तो मगरमच्छ यानी क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल के आंसू होते हैं, मोटे-मोटे निकलते हैं, तो अगर वो रोते हुए दिखाई देता है तो वो क्रोकोडाइल है, और अगर कोई जानवर आपको हंसते हुए दिखाई दे रहा है, दोनों साथ में है, तो समझ लेना वो हैना है। क्रोकोडाइल हमेशा रोता रहता है, हैना हमेशा हंसता रहता है। और इनके चित्र आप देख के इनको पहचान लेंगे कि हैना दिखने में इस तरह का दिखाई दे रहा है और क्रोकोडाइल जो है वो हमारा ऐसा दिखता है। अब देखते हैं इस पैराग्राफ में क्या बताती हैं कवयित्री। Though to distinguish beast of prey, दो यानी हालांकि, डिस्टिंग्विश का मतलब होता है अलग अलग पता लगाना, बीस्ट ऑफ प्रे, डिस्टिंग्विश यानी अंतर, बीस्ट ऑफ प्रे यानी शिकारी जानवर जो आपको दिखाई दे रहा है आगे जंगल में, उनमें से a novice might nonpluss, novice का मतलब होता है नौसिखिया, कि जो नौसिखिया जो जानवर है वो आपको पता चल जाएगा। माइट मतलब पराक्रम और नॉन प्लस यानी उलझन ग्रस्त, यानी कि जो नौसिखिया होगा वो थोड़ा सा उलझन में ही दिखाई देगा, ऐसा जानवर जो नया नया आपको दिखाई देगा। The crocodile you always may tell from the hyena thus. अब इन दोनों में भी आप अगर नए हो, जंगल में गए हो, तो आप कैसे पहचानोगे कि दोनों जानवरों में से कौन सा जानवर जो है वो आपके सामने आ गया? बिल्कुल आप तो नौसिखिए हो, आपको तो कुछ पता ही नहीं है। आप जंगल में पहुँच गए, वहाँ पे बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स हैं, उनमें से आपको दो आपके सामने जानवर आ गए, तो अब आप कैसे पहचानोगे? The crocodile you always may tell from the hyena thus, यानी जो मगरमच्छ है वो हाइना से किस तरह से डिफरेंट है वो आप कैसे देखोगे? Hyenas come with merry smiles, यानी जो हाइना अगर आपके सामने आ जाता है, ये जानवर आ जाता है, तो ये हमेशा हंसता रहता है, मुस्कुराता रहता है, इसके हमेशा फेस पे स्माइल होती है। और बट लेकिन if they weep they are crocodiles, लेकिन अगर वो रोते हुए आते हैं तो आप समझ जाना कि वो मगरमच्छ है जो आपके सामने आ गया। तो अगर आप मान लो जंगल में गए भी हो, ये सब जानवर आप पहचान रहे हो एक एक करके, और बिल्कुल नए हो, पहली बार इन जानवरों को आपने देखा है, हाइना को और क्रोकोडाइल को, तो कैसे पहचानोगे? हंसता हुआ जो दिखाई देगा वो हाइना है और जो रोता हुआ जानवर दिखाई देगा वो मगरमच्छ है। आगे देखते हैं, the true chameleon is small a lizard sort of thing, यानी अ ट्रू कैमेलियन, कैमेलियन का मतलब होता है गिरगिट, कि जो एक सच्चा या ट्रू गिरगिट है वो छोटा होता है, a lizard sort of thing, lizard यानी छिपकली की तरह दिखाई देने वाला, जिसको हम कैमेलियन बोलते हैं, वो क्या है, एक लिजर्ड है। He hasn't any ears at all, उसके कान नहीं होते हैं। तो आप ये पॉइंट नोट करेंगे कि जो कैमेलियन है उसके कान नहीं होते, यानी जो गिरगिट है उसके कान नहीं होते। लिजर्ड यानी छिपकली, सॉर्ट मतलब तरह, जो छिपकली की तरह दिखाई देता है वो अब आपके सामने जो आ गया वो कैमेलियन है और उसके कान नहीं होते हैं। And not a single wing, और ना ही उसके कोई पंख होते हैं, not a single wing. If there is nothing on the tree, और अगर वो वहाँ पे है, यानी वो पेड़ के ऊपर है, छिपकली जैसा दिखाई देता है और आपको दिख भी नहीं रहा, होते हुए भी नहीं दिखना, तो इसका मतलब वो कौन सा जानवर हुआ, वो वहाँ पे कैमेलियन है। इसलिए ये बात कही गई है कि जो गिरगिट होता है वो जिस जगह पे, जिस टहनी पे, जिस पत्ते पे, जहाँ पे भी बैठता है उसके जैसे कलर में चेंज हो जाता है। तो वो वहाँ होता है लेकिन हम उसको पहचान नहीं पाते क्योंकि उसका कलर चेंज हो चुका होता है। हमें ऐसे लगता है पत्तियाँ ही हैं, या हमें ऐसे लगता है टहनी ही है, या वो जिस भी जगह बैठता है उसका कलर सेम टू सेम वो उसी कलर का अपने रूप को बदल लेता है, तो हम पहचान नहीं पाते कि वहाँ पे कोई गिरगिट बैठा है। इसीलिए जो कहते हैं ना, एक कहावत है कि गिरगिट की तरह रंग बदलना, वो इसीलिए पड़ा है क्योंकि गिरगिट जो भी किसी जगह पे बैठता है वो उसी का कलर ऑक्यूपाई कर लेता है, उसी कलर का वो बन जाता है, दिखता ही नहीं है। तो होता है लेकिन दिखता नहीं है। अगर ऐसी जगह पहुंचते हो जहाँ पे छुप के या आपके सामने भी गिरगिट बैठा है लेकिन वो आपको दिख नहीं रहा क्योंकि वो उसी कलर का हो गया है, तो पहचान लीजिए कि वो क्या है, वो एक गिरगिट है जो दिखने में छिपकली जैसा होता है।
If there is nothing on the tree, अगर पेड़ के ऊपर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, it's the chameleon you see. तो ये मान लीजिए कि वहाँ पे कौन सा जानवर बैठा हुआ है, वहाँ पे कैमेलियन है, यानी वहाँ पे गिरगिट बैठा है। तो बच्चों देखा हमने किस तरह से हर एक तरह के जानवर के बारे में पोएटेस हमें यहाँ बताती हैं कि अगर आप कभी किसी जंगल में पहुँच जाते हो तो how to tell wild animals, तो आप कैसे पता लगाओगे कि कौन सा जानवर जो है वो आपको खा रहा है या आपके लिए सामने आके खड़ा हो गया और खा जाएगा। तो ह्यूमर के साथ साथ डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स जो उन्होंने बताया फ़ोटोज़ के द्वारा, चित्र के द्वारा, कि आपकी आंखों के सामने अब एक चित्र रहेगा कि अगर कोई ऐसा जानवर है जिसके जो स्किन का जो कलर है वो कैसा है, उस पर स्ट्राइप्स हैं या उस पर डॉट्स हैं, आप पहचान लेंगे कि वो लेपर्ड है यानी तेंदुआ है, शेर है, बाघ है, कैमेलियन है या क्रोकोडाइल है या हना है। तो ये सारे के सारे जानवरों को अब आप इजीली पहचान लेंगे अगर आप उनको देखते हैं, वो आपके सामने आ जाते हैं। तो I hope बच्चों ये आपको पूरी Poem समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं इस Poem के क्वेश्चन आंसर्स के साथ। Thank you.